नमस्कार दोस्तों, GENERAL LINE'S में आप सभी का स्वागत है। ये भारतीय इतिहास का घटना चक्र का हल प्रश्न पत्र है। इसमें आधुनिक भारतीय इतिहास में इस वाले वीडियो में स्वराज पार्टी का गठन और इसके आगे का देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं, नोट से स्टार्ट करते हैं। वर्ष 1919 के भारतीय शासन अधिनियम द्वारा स्थापित केंद्रीय तथा प्रांतीय विधानमंडलों का कांग्रेस ने गांधी जी के निर्देशानुसार बहिष्कार किया था। वर्ष 1920 के चुनाव में भाग नहीं लिया। असहयोग आंदोलन की समाप्ति और गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद देश के वातावरण में एक अजीब निराशा का माहौल बन गया था। ठीक है, ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू तथा सी आर दास ने एक नई विचारधारा को जन्म दिया। किस किस ने? मोतीलाल नेहरू और सी आर दास। ठीक है, चितरंजन दास। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने कांग्रेस को विधानमंडलों के भीतर प्रवेश कर अंदर से लड़ाई लड़ने का विचार प्रस्तुत किया तथा 1923 के चुनाव के माध्यम से विधानमंडल में पहुंचने की योजना बनाई। किंतु वर्ष 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में बहुमत के साथ इस योजना को स्वीकार कर दिया, अस्वीकार कर दिया गया। ठीक है, तो जो गया अधिवेशन हुआ था 1922 का गया अधिवेशन, इसमें चितरंजन दास अध्यक्ष थे। ठीक है, तो इसमें योजना को अस्वीकार कर दिया गया था बहुमत से। ठीक है, सी आर दास इस दौरान वे कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दे दिया और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर स्वराज्य पार्टी की स्थापना की। ठीक है, तो नेहरू और सी आर दास ने दोनों ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना कर ली। ठीक है, जनवरी 1923 में इस पार्टी का मुख्य उद्देश्य क्या था? चुनावों के माध्यम से काउंसिलों में प्रवेश कर तथा उन्हें काम ना देकर करने देकर वर्ष 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना था। ठीक है, सी आर दास स्वराज पार्टी के अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। श्रीनिवास अयंगर मद्रास प्रांत स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? मद्रास प्रांत स्वराज पार्टी के ये थे श्रीनिवास अयंगर तथा एन सी केलकर स्वराज दल के अन्य प्रमुख नेता थे। कौन कौन थे? मोतीलाल नेहरू तो थे और सी आर दास तो थे ही, साथ में इसके कौन थे? श्रीनिवास अयंगर और एन सी केलकर भी थे। वर्ष 1925 में विट्ठल भाई पटेल का सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष चुना गया विट्ठल भाई पटेल को। स्वराजियों का यह एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। ठीक है, कि केंद्रीय विधानमंडल में अब कौन हो गए? विट्ठल भाई पटेल आ गए 1925 में। चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता था। देशबंधु का तात्पर्य द फ्रेंड ऑफ नेशन। ठीक है, अच्छा, दीनबंधु कौन कहलाते थे? इन्हें गांधी जी ने नाम दिया था, एंड चार्ल्स एंड्रूज थे, उन्हें दिया था। ठीक है, तो चितरंजन दास जो थे इंग्लैंड से वकालत की पढ़ाई करने के बाद स्वदेश आकर बैरिस्टर हो गए। वकील के रूप में उनकी सबसे बड़ी सफलता अलीपुर बम कांड केस में अरविंदो घोष का बचाव करना था। ठीक है, ये 1910 में जो हुआ था, अरविंदो घोष का इन्होंने बचाव किया था। उसके बाद अरविंदो घोष चले गए थे अराविडू में, इन्होंने पुडुचेरी में आश्रम स्थापित किया था।
इन्होंने कहा था स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, ठीक है। 19 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंस पार्टी बनाने का निर्णय मदन मोहन मालवीय और मोतीलाल नेहरू ने लिया था। किस किस ने? मालवीय और नेहरू दोनों ने लिया था। मदन मोहन मालवीय महासभा, हिंदू महासभा के संस्थापक थे, ठीक है। आप क्वेश्चन आंसर देखते हैं। भारत में स्वराज पार्टी की स्थापना निम्नलिखित कारणों में से एक अथवा अधिक के लिए की गई थी। तो क्या था? गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस लेना, काउंसलिंग में प्रवेश कर उन्हें काम ना करने देकर 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना, ब्रिटिश सरकार का दमन, सर भारतीयों द्वारा इस आशय की अनुभूति की उन्हें प्रशासन का अनुभव प्राप्त करना चाहिए। तो दो तो कंफर्म सही है, ठीक है। इसके अलावा क्या हो जाएगा? एक भी सही है, एक और दो सही हो जाएगा, ठीक है। फिर से देख लेते हैं एक बार, ठीक है। गांधी जी द्वारा सहयोग आंदोलन वापस लेना, हाँ ये था कि असहयोग आंदोलन चल रहा था, इन्होंने उस चीज़ का समर्थन किया था, बाद में गांधी जी ने ले लिया, तो इस बात से बहुत सारे लोग खिन्न हो गए थे, ठीक है। और सेकंड काउंसलिंग में काम प्रवेश करना, ठीक है। तो क्या था, वर्ष 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा स्थापित केंद्रीय और प्रांतीय विधानमंडलों का कांग्रेस ने गांधी जी के निर्देशानुसार बहिष्कार किया था। वर्ष 1920 के चुनाव में भाग नहीं लिया। असहयोग आंदोलन की समाप्ति और गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद देश के वातावरण में एक अजीब निराशा का माहौल बन गया था। ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने कई नई विचारधारा को जन्म दिया। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने कांग्रेस को विधानमंडलों के भीतर प्रवेश कर अंदर से लड़ाई लड़ने का विचार प्रस्तुत किया तथा वर्ष 1923 के चुनाव के माध्यम से विधानमंडल में पहुंचने की योजना बनाई, किंतु वर्ष 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में बहुमत के साथ इस योजना को अस्वीकार कर दिया गया। सी आर दास इस दौरान वे कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दे दिया और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की। इस पार्टी का मुख्य उद्देश्य चुनाव के माध्यम से काउंसिलों में प्रवेश कर और उन्हें काम ना करने देकर 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना था, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने स्वराज पार्टी निर्माण करने के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दे दिया था? तो सी आर दास थे, 1922 के गया अधिवेशन में अध्यक्ष थे, ठीक है। नेक्स्ट है, स्वराज पार्टी का गठन की असफलता के बाद हुआ था, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद हुआ था। ए हो जाएगा, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी की कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन जनवरी 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। सी आर दास इसके अध्यक्ष, मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। स्वराज पार्टी ने अपने को कांग्रेस के अभिन्न हिस्से के रूप में प्रचारित किया, साथ ही अहिंसा और असहयोग के प्रति अपनी वचनबद्धता को दोहराया, ठीक है। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई, तो किसकी? असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद हुई, ठीक है, जनवरी 1923 में।
स्वराज पार्टी को संस्थापित किया था तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू वो हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा इसका। मदन मोहन मालवीय थे भी थे इसमें। नेक्स्ट है, 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, सी आंसर हो जाएगा। स्वराज दल की स्थापना किसने की? तो चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, तो डी आंसर हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन स्वराज पार्टी के गठन से संबंधित है? तो सी आर दास थे, सुभाष चंद्र बोस नहीं थे और जवाहरलाल मोतीलाल नेहरू थे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? 2 और 4, ठीक है, डी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा 1923 में गठित पार्टी का नाम क्या था? तो स्वराज पार्टी था, सी आंसर हो जाएगा। मोतीलाल नेहरू स्वराज दल के नेता थे। निम्न में से कौन दल में नहीं था? तो श्रीनिवास अयंगर थे, चित्तरंजन दास थे, सी राजगोपालाचार्य नहीं थे, ठीक है। सी राजगोपालाचारी जो थे वो स्वराज दल के नेता नहीं थे। इन्हीं के नेतृत्व में परिवर्तन विरोधियों ने दिसंबर 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में परिवर्तन समर्थकों को पराजित किया, जिसके बाद सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने मिलकर जनवरी 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की। श्रीनिवास अयंगर मद्रास प्रांत स्वराज पार्टी के संस्थापक और केलकर स्वराज दल के अन्य प्रमुख नेता थे। 1925 में विट्ठल भाई पटेल का सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष चुना जाना स्वराजियों की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक स्वराज पार्टी से संबंधित नहीं थे? तो राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, बाकी सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, केलकर, श्रीनिवास अयंगर, ठीक है, और विठल भाई पटेल। नेक्स्ट है, बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया? तो बिहार में किसने किया था? श्री कृष्ण सिंह ने किया था बिहार में स्वराज दल का गठन। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी का गठन जनवरी 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू किया। सी आर दास इसके अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। बिहार में स्वराज दल की शाखा का गठन इसके नेता श्री कृष्ण सिंह ने बनाए गए, ठीक है। नेक्स्ट है, घटनाक्रम बताना है। तो सबसे पहले जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1919 में, नहीं सॉरी लखनऊ समझौता हुआ का होगा 1916 में। फिर उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919, फिर उसके बाद बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु 1 अगस्त 1920, फिर स्वराज दल की स्थापना जनवरी 1923। तो क्या हो जाएगा? 1 3 4 2, 1 3 4 2 कौन है? हाँ, सी हो जाएगा इसका आंसर। लखनऊ समझौते में लखनऊ जो अधिवेशन हुआ था वहीं पर हुआ था मुस्लिम लीग और कांग्रेस का, तो इसमें अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार, ठीक है। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन। नवंबर 1923 में विधान परिषदों के चुनाव हुए। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली की 101 निर्वाचित सीटों में से 42 पर स्वराज पार्टी की जीत हुई। मध्य प्रांत में इन्हें स्पष्ट बहुमत मिला। बंगाल में यह सबसे बड़े दल के रूप में उभरी और बम्बई और संयुक्त प्रांत में भी इसे अच्छी सफलता मिली। मद्रास और पंजाब में जातिवाद और सांप्रदायिकता की लहर के कारण इसे खास सफलता नहीं मिली। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में स्वराजियों ने एक साझा राजनीतिक मोर्चा बनाया। इसमें जिन्ना के नेतृत्व में उसके समर्थक, उनके समर्थक उदारवादी व व्यक्तिगत रूप से कुछ विधायक जैसे मदन मोहन मालवीय आदि शामिल थे। ठीक है, नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन देशबंधु के नाम से देशबंधु चित्तरंजन दास कहलाते थे? ठीक है, क्या बोलते थे देशबंधु का तात्पर्य? The friend of nation. इन्होंने इंग्लैंड से वकालत की पढ़ाई की, बैरिस्टर हो गए। फिर उसके बाद फिर वकील के रूप में सबसे बड़ी सफलता क्या थी कि अलीपुर बम कांड केस में अरविंदो घोष का बचाव करना। ठीक है, और स्वराज पार्टी की स्थापना भी। नेक्स्ट है, स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं। प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा सी आर दास ने की थी, चित्तरंजन दास ने बोला था ये बात। ठीक है, नेक्स्ट है, कांग्रेसी नेता द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा पर कई नरमपंथियों ने पार्टी को छोड़कर इनमें से कौन सी पार्टी का गठन किया? तो स्वराज पार्टी का। 17 हो जाएगा, का ए हो जाएगा। ठीक है, मॉन्टेग्यू घोषणा के संबंध में कांग्रेस में मत भिन्नता के फलस्वरूप अंततः कांग्रेस में पुनः विघटन हुआ। सूरत विघटन 1907 में हुआ था, फिर उसका 1918 में पुनः विघटन हुआ था। उदारवादियों ने उग्रवादियों को कांग्रेस से निष्कासित कर दिया, पर इस बार उदारवादियों ने ही कांग्रेस को छोड़ दिया। इसमें सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने अलग एक इंडियन लिबरेशन फेडरेशन की स्थापना की थी, अखिल भारतीय उदारवादी संघ की। ठीक है, 1917-18 में की थी। ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में कांग्रेस के उदारवादी और नरमपंथी नेताओं ने मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों का स्वागत किया और कांग्रेस से अलग होकर इंडियन लिबरेशन फेडरेशन अखिल भारतीय उदारवादी संघ की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन लोगों ने 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंस पार्टी बनाने का निर्णय लिया? तो मदन मोहन मालवीय और मोतीलाल नेहरू। तो 2 4 हो जाएगा, डी हो जाएगा इसका आंसर। 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंस पार्टी बनाने का निर्णय मदन मोहन मालवीय और मोतीलाल नेहरू ने लिया था। मदन मोहन मालवीय हिंदू महासभा के संस्थापक सदस्य थे। उन्होंने वर्ष 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की। मोतीलाल नेहरू ने सी आर दास के साथ मिलकर स्वराज पार्टी की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन था? तो विठल भाई पटेल थे। तो बी हो जाएगा इनका आंसर। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रथम भारतीय अध्यक्ष स्पीकर विठल भाई जे पटेल थे, जो वर्ष 1925 में इसके अध्यक्ष बने। ये स्वराज पार्टी के सह संस्थापक थे।
नेक्स्ट है, वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष चुने गए? तो विट्ठल भाई पटेल है, डी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, अगस्त 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष तो विट्ठल भाई पटेल, डी हो जाएगा आंसर। तो ये कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद साइमन कमीशन देखते हैं। 1927 में आया था, वर्ष 1919 में गठन किया गया था 1927 में, ठीक है। वर्ष 1919 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक एक्ट में 10 वर्ष का इसकी समीक्षा हेतु एक संवैधानिक आयोग के गठन का प्रावधान था। क्या था? 1919 में जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट आया था उसमें 10 वर्ष पर इसकी समीक्षा हेतु एक संवैधानिक आयोग का गठन का प्रावधान था। आयोग को यह देखना था कि यह अधिनियम व्यवहार में कहाँ तक सफल रहा, 1919 वाला अधिनियम, तथा उत्तरदायी शासन की दिशा में कहाँ तक प्रगति करने की स्थिति में है। नवंबर 1927 में साइमन कमीशन और भारतीय सांविधिक आयोग की नियुक्ति तत्कालीन कंजर्वेटिव ब्रिटिश प्रधानमंत्री स्टैनली बाल्डविन द्वारा की गई। कब हुआ था इसका गठन साइमन कमीशन का? उन्नीस सौ नवंबर 1927 में हुआ था, ठीक है। भारतीय सांविधिक आयोग, और किसने किया था? स्टैनली बॉल्डविन ने किया था। ये प्रधानमंत्री थे उस टाइम ब्रिटिश के। जॉन साइमन की अध्यक्षता में गठित इस आयोग में कुल 7 सदस्य थे। चूंकि इसमें सभी सदस्य श्वेत थे, मतलब अंग्रेज थे, कोई भी भारतीय इसका सदस्य नहीं था, इसलिए भारतीयों ने इसे श्वेत कमीशन कहकर इसका बहिष्कार एवं विरोध किया, ठीक है। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को बम्बई पहुंचा, तो भारत कब पहुंचा? गठन तो नवंबर 1927 में हुआ था और भारत पहुंचा 3 फरवरी 1928 को, मतलब वेटलैंड डे कब होता है? 2 फरवरी को होता है ना, उसके जस्ट एक दिन बाद, ठीक है। साइमन कमीशन के अध्यक्ष पर अध्यक्ष सर जॉन साइमन उदारवादी दल के सदस्य थे, जबकि भारत की स्वतंत्रता 1927 के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली इस कमीशन में श्रमिक दल के सदस्य के रूप में शामिल थे। मतलब जो क्लीमेंट एटली स्वतंत्रता के टाइम थे वो साइमन कमीशन में लेबर पार्टी के सदस्य के रूप में शामिल थे, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1927 में मद्रास में हुए अपने अधिवेशन में साइमन कमीशन का विरोध करने का निर्णय लिया, क्योंकि नवंबर में गठन हो गया, गठित हो गया था साइमन कमीशन का नवंबर 27 में, तो दिसंबर 27 में जो मद्रास में अधिवेशन हुआ उसमें निर्णय लिया गया कि कांग्रेस ने निर्णय लिया कि साइमन कमीशन का हम लोग विरोध करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि इसमें सभी अंग्रेज हैं, ठीक है। इसके बाद 3 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन बम्बई पहुंचा। उस दिन देशव्यापी हड़ताल का आयोजन हुआ। कमीशन जहां गया वहां पूर्ण हड़ताल रखी गई तथा कमीशन साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे के साथ जुलूस निकाले गए। लाहौर में साइमन कमीशन विरोधी जुलूस का नेतृत्व करते समय पुलिस ने लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय गंभीर रूप से घायल हो गए और पुलिस द्वारा की गई बर्बरता पिटाई के कारण लाला लाजपत राय की मृत्यु भी हो गई थी, ठीक है। लाला लाजपत राय 1865 से 1928 तक रहे। पंजाब के प्रमुख राजनीतिक नेता थे जिन्होंने ब्रिटिश राज के विरुद्ध स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किया। उन्होंने पंजाब केसरी की उपाधि दी गई थी उन्हें। साइमन कमीशन 1927 के प्रत्युत्तर में नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई थी। तो वही चीज़, जब इतना विरोध हुआ, ये सब हुआ, तो कहा गया कि यदि ऐसे ही है तो अगर भारतीय इतने सक्षम हैं, अंग्रेजों द्वारा कहा गया, ब्रिटिश द्वारा, कि अगर भारतीय इतने सक्षम हैं तो आप एक रिपोर्ट बनाकर, एक संविधान बना के दिखाइए। तो नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई, मोतीलाल नेहरू द्वारा तैयार किया गया, 1928 में तैयार की गई थी, जिसमें भारत के नए डोमिनियन संविधान का खाका था। इसे तैयार करने वाले सर्वदलीय समिति के अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, जवाहरलाल नेहरू इसके सचिव थे। दो मुस्लिमों सहित कुल नौ लोग इस समिति के सदस्य थे। नेहरू रिपोर्ट में भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर क्या था? डोमिनियन स्टेट था। ये ध्यान रखने योग्य है, ठीक है, कि पूर्ण स्वतंत्रता नहीं मांगी थी यहाँ पे उन्होंने। क्या मांगा था? Dominion state. डोमिनियन स्टेट का मतलब क्या हुआ कि सत्ता तो मैन आप ही के हाथ में है, महारानी तो है लेकिन महारानी के अंतर्गत होगा, ठीक है। इसमें सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचन मंडलों के स्थान पर अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन देशों का प्रस्ताव था, क्षेत्रों का प्रस्ताव था। साथ ही इसके तहत प्रस्तावित संविधान में भारतीयों के लिए भाषण देने, समाचार पत्र निकालने और सभाएं करने, इसके अलावा संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता के अधिकार सहित मौलिक अधिकार भी दिए गए थे, ठीक है। इसमें तो मौलिक अधिकार भी दिए गए थे। और वर्ष 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग का गठन जवाहरलाल नेहरू तथा सुभाष चंद्र बोस ने मिलकर किया था। तो देखिए 1928 में एक और का गठन हुआ, एक और लीग का, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग, ठीक है। और इसका गठन किसने किया? जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने मिलकर किया था। इस लीग का उद्देश्य क्या था? डोमिनियन स्टेट से आगे पूर्ण स्वतंत्रता की मांग। अब, अब जब इस चीज़ का विरोध होने लगा नेहरू रिपोर्ट का ये, तो उन्नीस सौ उनतीस में जो लाहौर अधिवेशन हुआ था उसमें जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया कि एक नई पार्टी की थी अट्ठाईस में, जो इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग, और फिर इसके बाद इन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की। रावी नदी के तट पे हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं साइमन कमीशन से। अभी साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया? तो भारत आया 1928 में, ठीक है, बी आंसर हो जाएगा। 1919 के चैम्सफोर्ड, मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड एक्ट में 10 वर्ष पर इसकी समीक्षा हेतु एक संवैधानिक आयोग के गठन का प्रावधान था। आयोग को यह देखना था कि यह अधिनियम व्यवहार में कहाँ तक सफल रहा।
तथा उत्तरदायी शासन की दिशा में कहाँ तक प्रगति करने की स्थिति में है। किंतु ब्रिटिश की कंजर्वेटिव सरकार ने इसकी समीक्षा हेतु दो वर्ष पूर्व ही नवंबर 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति कर दी, जो साइमन की अध्यक्षता में गठित इस आयोग में कुल सात सदस्य थे। चूँकि इसमें सभी सदस्य अंग्रेज थे, कोई भी भारतीय इसका सदस्य नहीं था, इसलिए भारतीयों ने इसे श्वेत कमीशन कहकर इसका बहिष्कार कर दिया एवं विरोध किया। ठीक है, तीन फरवरी 1928 को बम्बई पहुंच गया। नेक्स्ट है, साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ? तो वही कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, मेन बात यही थी, तो सी आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है, नेक्स्ट है, साइमन कमीशन नियुक्त किया गया, तो कब किया गया? साइमन कमीशन 1927 में किया गया था, नवंबर 1927 में, बी आंसर हो जाएगा। 1928 में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया? तो किस उद्देश्य से आया था? प्रशासनिक सुधार पर विचार करने के लिए। मेन जो ये गठन था ये ये था कि जो 1919 का अधिनियम बना था उसकी समीक्षा करने के लिए 10 वर्ष में एक आयोग के गठन करने की योजना थी। लेकिन इसमें दो चीज़ें थी, एक तो पहली बात कोई भी इसमें भारतीय नहीं था जो आयोग गठन किया गया। सेकंड ये भी था कि समय से पहले ही आयोग का गठन कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया था क्योंकि इसमें कोई भारतीय सदस्य नहीं था। सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से साइमन कमीशन का कौन एक सदस्य उदारवादी दल का था? तो इसमें कौन था? जो सर जॉन साइमन थे उदारवादी दल के ही थे। जबकि भारत के स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली इस कमीशन में श्रमिक दल के सदस्य के रूप में शामिल थे। ठीक है, नेक्स्ट है, किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया? तो लॉर्ड इरविन के सुझावों से भारतीयों को बाहर रखा गया था। कुछ पुस्तकों में वेबसाइट के अनुसार लॉर्ड इरविन के सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया, जबकि doctor Baba Saheb Ambedkar writing and speeches के अनुसार साइमन कमीशन से भारतीयों को बाहर रखने के सुझाव तत्कालीन भारतीय सचिव लॉर्ड बिरकनहेड ने दिया था। उल्लेखनीय है कि साइमन कमीशन वर्ष 1928 में भारत पहुंचा था। इसके, इसमें कोई सदस्य भारतीय न होने के कारण विरुद्ध भारत में व्यापक विरोध प्रदर्शन हुआ था। हालांकि जो अंबेडकर थे इन्होंने इसका स्वागत किया था और जस्टिस पार्टी ये आता है। ठीक है, कांग्रेस ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया था, कारण एक भी भारतीय सदस्य नहीं था, तो सही है, ए हो जाएगा इसका आंसर, कथन और कारण दोनों सही है। नेक्स्ट है, आ, कथन बताना है, इसकी नियुक्ति 1919 एक्ट के क्रियान्वयन की पूछताछ के लिए की गई थी, तो बिल्कुल इसकी समीक्षा के लिए ही किया गया था इसका गठन। इसके अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे, तो हाँ भारतीय नेताओं ने इसका विरोध किया था, तो वहाँ संघीय प्रकार की सरकार के लिए संस्तुति थी, तो उपर्युक्त सभी हैं, आंसर इसका डी हो जाएगा। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधान के अनुसार अधिनियम के पारित होने के 10 वर्ष पर एक वैधानिक कमीशन की नियुक्ति की जानी थी, जिसे वर्ष 1919 के अधिनियम के कार्य संचालन की जांच पड़ताल करनी थी और आवश्यक होने पर भावी सुधारों को प्रस्तावित करना था। इसी उद्देश्य से नवंबर 1927 में साइमन कमीशन का गठन किया गया था। साइमन कमीशन में ब्रिटिश संसद के सात सदस्य थे। जॉन साइमन इसके अध्यक्ष बनाए गए। इस कमीशन में कोई भी भारतीय इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। फलस्वरूप भारतीय नेताओं द्वारा इसके विरोध का निर्णय लिया गया। साइमन आयोग का प्रस्ताव था कि केंद्रीय विधानमंडल को पुनर्गठित किया जाए, जिसमें एक इकाई की भावना को छोड़कर संघीय भावना हो। इसके सदस्य परोक्ष पद्धति से प्रांतीय विधानमंडलों द्वारा चुने जाएं। तीन फरवरी 1928 को जिस दिन साइमन कमीशन बम्बई पहुंचा, उस दिन देशव्यापी हड़ताल आयोजित की गई। कमीशन जहां कभी भी गया वहां पूर्ण हड़ताल रखी गई। ठीक है, तथा साइमन वापस जाओ के नारे के साथ जुलूस निकाले गए। नेक्स्ट है, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? तो इसमें प्रांतों में द्वैत शासन को उत्तरदायी द्वारा सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति थी, तो सही है इसमें ए ही सही होगा। इसमें इसमें प्रांतों में द्वैत शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति है। क्या हो जाएगा? प्रश्नगत विकल्पों में साइमन कमीशन ने प्रांतीय क्षेत्र में द्वैत शासन को प्रतिस्थापित कर वहां पर उत्तरदायी सरकार गठित करने की संस्तुति की। अन्य विकल्पों में कथन साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में सही नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है, लाला लाजपत राय घायल हुए थे, तो यही इसी का विरोध कर रहे थे, तो उसी में लाठी चार्ज में हुआ था। ए हो जाएगा इसका आंसर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिसंबर 1927 में मद्रास में हुए अपने अधिवेशन में साइमन कमीशन का विरोध करने का निर्णय लिया। तीन फरवरी 1928 को साइमन कमीशन बम्बई पहुंचा। उस दिन देशव्यापी हड़ताल का आयोजन हुआ। कमीशन जहां गया वहां पूर्ण हड़ताल रखी गई और साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे के साथ जुलूस निकाले गए। लाहौर में साइमन कमीशन विरोधी जुलूस का नेतृत्व करते समय पुलिस के लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस द्वारा की गई इस बर्बरतापूर्ण पिटाई के कारण ही लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई। मरने से पूर्व उन्होंने कहा था, मेरे ऊपर किए गए लाठियों का एक एक प्रहार ब्रिटिश सरकार के ताबूत की आखिरी कील साबित होगा। नेक्स्ट है, पंजाब केसरी की उपाधि किसको दी गई थी? तो लाला लाजपत राय थे पंजाब केसरी हमारे। सी हो जाएगा। लाला लाजपत राय अठारह सौ पैंसठ से 1928 पंजाब के प्रमुख राजनीतिक नेता थे। उन्होंने ब्रिटिश राज के विरुद्ध स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किया तथा उन्हें पंजाब केसरी की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट है कथन, 1928 में लाहौर में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में saimon commission का विरोध आयोजित किया गया था। saimon commission में एक भी भारतीय सदस्य शामिल नहीं था। तो कथन और कारण दोनों सही है, ठीक है, और व्याख्या भी कर रहा है, ए हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, अच्छा, saimon commission 3 फरवरी 1928 को इंग्लैंड से बम्बई पहुंचा। देशव्यापी हड़ताल हुई। लाला लाजपत राय ने saimon commission का विरोध का नेतृत्व किया और लाठीचार्ज में उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। नेक्स्ट, नेहरू रिपोर्ट तैयार की थी तो जब मोतीलाल नेहरू ने की थी, ए आंसर हो जाएगा। saimon commission 1927 के प्रत्युत्तर में नेहरू रिपोर्ट 1928 तैयार की गई थी, जिसमें भारत के नए डोमिनियन संविधान का खाका था। इसे तैयार करने वाले सर्वदलीय समिति के अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे। जवाहरलाल नेहरू इसके सचिव थे। दो मुस्लिमों सहित कुल 9 लोग इस समिति के सदस्य थे, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग की थी? तो सर तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने की थी, ठीक है। तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने क्या की थी? औपनिवेशिक स्वराज की मांग की थी। प्रश्नगत विकल्पों में दिए गए व्यक्तियों में नेहरू ने, एम एन नेहरू, एम एल नेहरू ने मार्च 1926 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज डोमिनियन स्टेट हेतु संविधान निर्माण के लिए एक प्रतिनिधि कॉन्फ्रेंस बुलाने की मांग की थी। तथापि प्रश्न में उनके साथ वल्लभ भाई पंत का नाम दिया गया है जो इससे संबंधित नहीं थे, अतः सी होगा क्योंकि तेज बहादुर सप्रू और जयकर नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली समिति में थे, ठीक है। भारत के लिए उपनिवेश स्वराज की मांग रखी गई थी। नेक्स्ट है, नेहरू रिपोर्ट के लिए बताना है, भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता नहीं, पूर्ण स्वतंत्रता तो बिल्कुल नहीं मांगी थी उन्होंने। अल्पसंख्यकों के हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र, तो हाँ। संविधान में भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों का प्रावधान, तो हाँ बिल्कुल मौलिक अधिकारों का भी प्रावधान था, तो बी हो जाएगा, 2 और 3 सही है। नेहरू रिपोर्ट में भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर डोमिनियन स्टेट्स की बात की गई थी। इसमें सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचक मंडलों के स्थान पर अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्रों का प्रस्ताव था। साथ ही इसके तहत प्रस्तावित संविधान में भारतीयों के लिए भाषण देने, समाचार पत्रिका निकालने, सभाएं करने, संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता के अधिकार सहित मौलिक अधिकारों का भी प्रावधान किया गया था। नेक्स्ट है, 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग, तो जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस ये दोनों थे, सी हो जाएगा 1 और 2। क्या थी? इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग 1928 में गठित की गई थी और उद्देश्य क्या था? डोमिनियन स्टेट से आगे पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को मुखर करना, ठीक है। नेक्स्ट है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। नेहरू रिपोर्ट, तो मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा किया गया। इसका विषय था, तो विषय था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं, तो सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है।
साइमन आयोग को नियुक्त करने वाले अनुदार पंथी राज्य सचिव लॉर्ड बिर्कनहेड के अनुसार भारतीय लोग संवैधानिक सुधार के लिए ठोस प्रस्ताव बनाने में असमर्थ थे। उन्होंने कहा कि भारतीय ऐसा संविधान बनाने में असमर्थ हैं जिनका सभी भारतीयों का व्यापक राजनीतिक समर्थन प्राप्त हो। इस चुनौती को भारतीयों द्वारा स्वीकार किया गया और एक योजना को अंतिम रूप देने के लिए फरवरी, मई और अगस्त 1928 में सर्वदलीय अधिवेशन आयोजित किए गए और मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति, कुल नौ समझ ली, समझ क्या लीजिए, मोतीलाल नेहरू को लेकर नौ ही हो गए। अगस्त 1928 में प्रस्तावित संविधान का प्रारूप प्रस्तुत किया। इसको मोतीलाल नेहरू के नाम पर नेहरू रिपोर्ट बाद नाम से बाद में जाना गया। नेहरू की मंडल की मांग को अस्वीकार किया गया। नेहरू की इस रिपोर्ट के लेखक थे। इसमें सांप्रदायिक आधार पर अलग निर्वाचन मंडल की मांग को अस्वीकार कर दिया गया। ठीक है, इस रिपोर्ट में डोमिनियन स्टेट्स की मांग की गई। इसके अतिरिक्त अन्य सिफारिश सब वयस्कों के लिए मताधिकार और महिलाओं के लिए समान अधिकार, यूनियन बनाने का स्वतंत्रता और धर्म का हर प्रकार से राष्ट्र से पृथक्करण, तो वही कुछ मौलिक अधिकार भी थे। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में एम ए जिन्ना ने अपना चौदह सूत्रीय प्रस्ताव रखा था? तो उन्नीस सौ उनतीस में रखा था। ठीक है, अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ, जिसमें जिन्ना ने नेहरू रिपोर्ट के विरोध स्वरूप चौदह सूत्रीय प्रस्ताव रखा था। नेहरू रिपोर्ट में संयुक्त रूप से चुनाव लड़ने की बात कही गई थी, जबकि इसमें चुनाव क्षेत्र की मांग की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, कांग्रेस दल की उग्र शाखा ने, जिसके एक प्रमुख नेता जवाहरलाल नेहरू थे, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की। वह लीग किसके विरोध में स्थापित की गई थी? तो गांधी इरविन समझौता नहीं, ये क्या था? ये नेहरू रिपोर्ट के उसमें की गई थी विरोध में जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने। वे पूर्ण स्वराज को मानते थे कि तात्कालिक लक्ष्य के रूप में रखने की मांग कर रहे थे। फलतः जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के रूप में कांग्रेस के भीतर एक दबाव समूह का निर्माण किया। तो ये कंप्लीट हो गया। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक करिए, हमारे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।